हाँ जी भाई, फाइनली समय हो चुका है हमारे जीके के क्लास का। तो चलिए फटाफट आप लोग क्लास पे आ जाइए, उसके बाद हम लोग क्लास शुरू करते हैं। और आज हमें लगता है समय से कुछ ज़्यादा ही लेट हो गया है आज का क्लास, तो उसके लिए सॉरी। कल से जो क्लासेस हैं वो ऑन टाइम रहेंगी। तीन बजे समय है जीके के क्लास का, टाइम नोट कर लीजिएगा। बाकी सबसे पहले एक ज़रूरी चीज़, जो लोग पढ़ने वाले कैंडिडेट हैं सिर्फ वही लोग हमारे इस क्लास पे रुकेंगे, क्योंकि आपको एक दिन नहीं, दो दिन नहीं, पूरे रेगुलर क्लासेस लेनी है। यहाँ पे डिटेल स्टडी कराया जा रहा है और एग्जाम में अच्छे अंक लाने की जिम्मेदारी हमारी है, ठीक है। बस आप क्लासेस रेगुलर लीजिए और जो कुछ भी पढ़ाया जा रहा है उसको रिवाइज करते रहिए, ठीक है। तो जो लोग सिर्फ टाइम पास करने आए हैं, एक मिनट दो मिनट क्लास देखने के लिए, वो क्लास से जा सकते हैं। तो चलिए फटाफट आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो लाइक कर दीजिए। और आज हम लोग जो है पढ़ने वाले हैं सबसे पहला चैप्टर जो जीके का है, ज्योग्राफी का, soils यानी मिट्टियों के बारे में पूरा डिटेल स्टडी करेंगे। और यहाँ अक्सर जो है एक से दो क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग अपने डिटेल स्टडी को, क्लास की तरफ चलते हैं। दोस्तों क्या आप सभी को पता है कि पिछले दो साल में अनअकैडमी ने जितने सिलेक्शंस दिए हैं air force, navy, NDA, AFCAT और सीडीएस में, उतने सिलेक्शंस कोई भी पार्टिकुलर कोचिंग इंस्टीट्यूट कभी नहीं दे सकता है। जी हाँ दोस्तों, ये सिर्फ पॉसिबल हो पाया है वहाँ पे अवेलेबल टॉप एजुकेटर्स के द्वारा। तो आप जो है वेट मत करिए, आप भी अपने एग्जाम की तैयारी बेहतर कर सकते हैं अनअकैडमी के साथ में जुड़ के। तो देर किस बात की, जाइए अभी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अनअकैडमी ऐप डाउनलोड कीजिए, वहाँ पे अपने आप को रजिस्टर करिए और साथ में वहाँ पे referral code stand up classes जरूर यूज कर लीजिएगा, ताकि आप भविष्य में कभी भी जो है यदि अनअकैडमी के प्लस कोर्सेज बाई करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा दस परसेंट का छूट मिल जाएगा। और साथ में इस Referral Code के कारण ही जो है जो डेली फ्री क्लासेस चलती हैं, स्पेशल क्लासेस, वो आप देख पाएंगे। तो अभी जाइए अपने आप को अनअकैडमी पर रजिस्टर करिए। और साथ में मैं आपको बता दूं, जो मुझे एनडीए के कैंडिडेट देख रहे हैं उनके लिए सोलह तारीख से जो है एनडीए डिटेल बैच कोर्स शुरू हो चुका है, नए बैच का दो हज़ार इक्कीस का। तो ये तो आप मिस मत कीजिए, आप देख सकते हैं कितने टॉप एजुकेटर्स मिलकर के आपकी तैयारी करा रहे हैं। सो प्लीज़ अभी से जाइए, आप प्लस कोर्सेज बाई करिए और अपने एनडीए की तैयारी शुरू कर दीजिए। और यहाँ पे एक बैच और शुरू हो रहा है, आप देख लीजिए ट्वेंटी थर्ड दिसंबर से शुरू हो रहा है, ठीक है। तो ट्वेंटी थर्ड दिसंबर से ये बैच शुरू हो रहा है, Achievers batch, NDA complete batch course है आपका दो हज़ार इक्कीस के लिए। सो प्लीज़ अभी जाइए अनअकैडमी से जुड़िए और अपनी तैयारी बेहतर करनी शुरू कर दीजिए। चलिए तो फिर चलते हैं अपने क्लास की तरफ। हाँ जी भाई, तो आप सबसे पहले तो एक चीज़ समझ लीजिएगा कि आप लोग बार बार पूछेंगे कि आपका जो एग्जाम होगा वो किस लैंग्वेज में होगा, तो उसमें जो दिया हुआ है वो है आपका इंग्लिश लैंग्वेज, ठीक है। हिंदी उसमें कुछ भी नहीं है, लेकिन फिलहाल आज का जो मैं क्लास लेके आया हूँ ये आपके लिए हिंदी में लेके आया हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। यदि आप चाहते हैं कि सिर्फ इंग्लिश में चलाया जाए तो आप कमेंट कर दीजिएगा, कल से सिर्फ इंग्लिश में ही चलाऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको नोट करना है, जो हर बार एग्जाम में पूछा जाता है, वो ये है कि मिट्टी के अध्ययन को क्या कहा जाता है। तो नोट कर लीजिएगा, मिट्टी के अध्ययन के विज्ञान को कहा जाता है पेडोलॉजी। क्या बोलते हैं? पेडोलॉजी बोलते हैं, ठीक है। अब देखिएगा क्या दिया हुआ है, भारत की मिट्टियों के प्रकार कैसे होते हैं। तो आई सी यानी Indian council for agriculture research, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद उसको बोलते हैं, ठीक है, हिंदी में, के अनुसार जो है भारत में आठ प्रकार की मिट्टी पाई जाती है, ठीक है। कितनी प्रकार की मिट्टियां पाई जाती है? आठ प्रकार की। और आप जो है कंफ्यूज मत होइएगा, मृदा बोला जाता है, मिट्टी को मृदा भी बोला जाता है, ठीक है। सॉइल बोलिए, मिट्टी बोलिए, मृदा बोलिए, एक ही चीज़ है। तो सबसे पहली जो आपकी मिट्टी है वो आपकी पर्वतीय मिट्टी है, ठीक है, जो पर्वतीय मिट्टी होती है। उसके बाद आपका जलोढ़ मिट्टी है, इसके बारे में पूरा डिटेल में देखेंगे। अगला आपका काली मृदा, ठीक है, काली मिट्टी, लाल मिट्टी, लाल मृदा, उसके बाद है लेटेराइट मिट्टी, ठीक है। अगला आपका पीट एवं दलदली मृदा, अगला है आपका लवणीय एवं क्षारीय मृदा, और लास्ट है आपका मरुस्थलीय मृदा, ठीक है। अब एक चीज देखिएगा, जो भारत की सभी मिट्टियां होती है ना, उनमें प्रमुखता तीन तत्वों की कमी पाई जाती है। किसी में एक होगा तो दूसरा नहीं होगा, ठीक है, किसी में दो होगा तो तीसरा नहीं होगा। और वो तीन चीजें क्या है जिसकी कमी पाई जाती है? सबसे पहला ह्यूमस, ठीक है, दूसरा नाइट्रोजन और तीसरा फास्फोरस। तो भारत की जितनी भी मिट्टियां हैं उनमें इन तीनों की जो है कमी पाई जाती है, ह्यूमस, नाइट्रोजन और फास्फोरस। अगर किसी में ह्यूमस ज़्यादा होगा तो नाइट्रोजन कम होगा, अगर नाइट्रोजन ज़्यादा होगा तो फास्फोरस या फिर जो है ह्यूमस कम हो जाएगा। चलिए अगला क्या दिया हुआ है, भारत में सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल और पाई जाने वाली चार मिट्टियां देख लीजिए। सबसे ज़्यादा यहीं से क्वेश्चन बनते हैं कि सबसे ज़्यादा जो है भारत के सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल पे कौन सी मिट्टी पाई जाती है, ठीक है, दूसरे नंबर पे कौन है, तीसरे नंबर पे कौन है। और एक चीज़ और पूछा जाता है कि किस शहर में या फिर किस राज्य में जो है कौन सी मिट्टी सबसे अधिक मात्रा में पाई जाती है। तो सबसे पहले देख लीजिए, भारत में सबसे ज़्यादा क्षेत्र पर पाई जाने वाली जो है क्षेत्रफल पर पाई जाने वाली चार मिट्टियाँ हैं। सबसे पहला जो है जलोढ़ मिट्टी है, जो कि भारत के टोटल तिरालीस परसेंट क्षेत्रफल पर पाई जाती है, ठीक है। दूसरा आपका लाल मृदा है, लाल मिट्टी है, जो कि टोटल भारत के अट्ठारह परसेंट क्षेत्रफल पर पाई जाती है। अगला आपका काली मृदा, उसके बाद है आपका लेटेराइन मृदा। तो काली मृदा पंद्रह परसेंट पे और लेटेराइन आपका थ्री पॉइंट सेवन परसेंट पे, ठीक है। चलिए नीचे आ जाइए, नीचे आएंगे आप तो जलोढ़ मृदा के बारे में सबसे डिटेल में पढ़ेंगे सबसे पहले, ठीक है। तो जलोढ़ मृदा देख लीजिए क्या दिया हुआ है, जलोढ़ मिट्टी जिसको बोलते हैं, क्या दिया हुआ है, काप मिट्टी तथा कछारी मिट्टी भी इसको बोला जाता है। तो जलोढ़ मिट्टी को काप मिट्टी बोल लीजिए या फिर कछारी मिट्टी भी इसका नाम है, याद कर लीजिएगा, पूछा जाता है एग्जाम में। उसके बाद इसका क्षेत्रफल देख लीजिए कहाँ से कहाँ तक है। उत्तर भारत के मैदान में सतलज के मैदान से ब्रह्मपुत्रा के मैदान तक है, ठीक है। तो उत्तर भारत के मैदान में यदि बात करें तो सतलज से लेकर के ब्रह्मपुत्रा के मैदान तक ये फैला हुआ है। अगला आपका तटीय क्षेत्र में यदि देखें, ठीक है, तो तटीय क्षेत्र में यदि देखते हैं तो पूर्वीय तट पर महानदी, गोदावरी, कृष्णा, ठीक है, कावेरी के डेल्टा क्षेत्र में तथा केरला तथा गुजरात के जो है कुछ क्षेत्रों में पाई जाती है। अब जो जलोढ़ मिट्टी है ये नदियों द्वारा पहाड़ी क्षेत्रों से ला करके जो है मैदानी क्षेत्रों में बिछा दी जाती हैं, ठीक है। तो ये जलोढ़ मिट्टी जो है कैसे आती है मैदानी क्षेत्रों में, तो ये नदियों द्वारा जो है पहाड़ी क्षेत्रों से ला करके मैदानी क्षेत्रों में बिछा दी जाती है। उसके बाद दिया हुआ है जलोढ़ मृदा जो है दो प्रकार की होती है। जो आपकी जलोढ़ मिट्टी होती है ये दो प्रकार की होती है। सबसे पहला होता है खादर। क्या होता है? खादर। सबसे पहला प्रकार है जलोढ़ मिट्टी का खादर। तो क्या होता है, नदी के पास में बाढ़ क्षेत्र में पाई जाती है ये, ठीक है। तो नदी के पास में ये बाढ़ क्षेत्र में पाई जाती है।
ठीक है। इसे नदी द्वारा प्रतिवर्ष इसका नवीनीकरण किया जाता है, ठीक है। नदी के किनारे जो आप सफ़ेद मिट्टी देखते हैं, ठीक है, सफ़ेद थोड़ा थोड़ा बालू के टाइप का होता है, वही खादर होता है, ठीक है। तो इसका जो नवी नवीनीकरण है ना, वो प्रतिवर्ष जो है नदी द्वारा किया जाता है, अतः इसे नई जलोढ़ भी कहा जाता है। ये अधिक उपजाऊ मृदा है। आप देखते होंगे कि नदी के किनारे जो लोग खेती करते हैं, ठीक है, खरबूजे वगैरह बोए जाते हैं, वो काफ़ी उपजा उपजाऊ मिट्टी होती है, ठीक है। चलिए उसके बाद क्या आपका दूसरा आपका बांगर। बांगर के भी बारे में आप जो है डिटेल में जानते होंगे। तो नदी से दूर वाले क्षेत्र में पाई जाती है ये, ठीक है, नदी से थोड़े दूर वाले क्षेत्र में जो है ये बांगर पाई जाती है। ये हर वर्ष नदी द्वारा नवीकृत नहीं हो पाती है, अतः इसे पुराना जलोढ़ कहा जाता है, ठीक है। अपेक्षाकृत कम उपजाऊ होती है, मतलब इसके अपेक्षा जो है खादर के अपेक्षा ये कम उपजाऊ होती है। अगला दिया गया आपका जलोढ़ मृदा जो है भारत में पाई जाने वाली सभी मृदाओं से सर्वाधिक उपजाऊ है। तो अब जो ये जलोढ़ मिट्टी है ना, ये जितनी भी प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं भारत में सबसे उपजाऊ है कौन सी? जलोढ़ मिट्टी, ठीक है। तो एग्जाम में कभी भी पूछता है भारत का सबसे उपजाऊ जो है मिट्टी कौन सी है, तो आप क्या बोलेंगे? जलोढ़ मिट्टी, ठीक है। उसके बाद है आपका बांगर। बांगर क्षेत्र में जो है खुदाई करने पर चूना पदार्थ की ग्रंथियां पाई जाती हैं, ठीक है। तो बांगर क्षेत्र में क्या होता है, जो अभी मैंने ऊपर आपको पढ़ाया है, जो कि थोड़ा सा नदी से दूर पाया जाता है, जो वो बांगर क्षेत्र में खुदाई करने पे क्या होता है कि चूना पदार्थ पाया जाता है, ठीक है। तो चूना पदार्थ की ग्रंथियां पाई जाती हैं जो कि नदियों द्वारा लाई गई हैं तथा कालांतर में मृदा द्वारा दबा दी गई हैं, ठीक है। चलिए नीचे आ जाइए। आप नीचे आते हैं तो नीचे आपको मिलता है कि इस मृदा यानी इस मिट्टी में नाइट्रोजन, देख लीजिएगा जलोढ़ मिट्टी में नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा ह्यूमस तीनों की कमी पाई जाती है, ठीक है। नाइट्रोजन भी, नाइट्रोजन की भी कमी होती है, फास्फोरस की भी कमी होती है और ह्यूमस की भी कमी होती है। और इसमें यदि कोई चीज़ सबसे अधिक पाया जाता है तो वो पाया जाता है चूना और पोटास की जो मात्रा होती है वो प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, ठीक है। जलोढ़ मिट्टी में एग्जाम में पूछ सकता है कि किसकी कमी पाई जाती है और किसकी अधिकता पाई जाती है, ठीक है। चलिए दूसरा आपका लाल मृदा यानी लाल मिट्टी, ठीक है। तो लाल मिट्टी के बारे में क्या दिया हुआ है, भारत का दूसरा सबसे बड़ा मृदा वर्ग है ये आपका, ठीक है। मिट्टी वर्ग दूसरा सबसे बड़ा है क्योंकि ये भारत के कुल जो है अट्ठारह परसेंट क्षेत्रफल पे फैली हुई है, ठीक है। नीचे आ जाइए, इसमें आयरन ऑक्साइड के कारण ये लाल रंग का होता है। तो ये जो लाल मिट्टी है ना, आप देखे भी होंगे इसे, ठीक है, काफ़ी लोगों के क्षेत्रों में जहाँ पे वो रहते हैं वहाँ पे मिलती है ये। अभी मैं आपको नीचे बताऊंगा कहाँ कहाँ पे मिलता है, तो वहाँ के जो लोग रहने वाले होंगे उनको पता होगा। तो जो आपका आयरन ऑक्साइड है ना, ये सॉरी ये जो आपकी लाल मिट्टी है ना, ये आयरन ऑक्साइड के कारण इसका जो रंग होता है वो लाल रहता है। अब क्षेत्रफल इसका देख लीजिएगा, दक्षिण भारत में जो है पठारी भाग में पूर्वीय तरफ पाई जाती है और इसका विस्तार कहाँ से कहाँ तक है, तमिलनाडु, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा, पूर्वी मध्य प्रदेश, झारखंड में है। देख लीजिएगा कहाँ कहाँ पे पाई जाती है ये लाल मिट्टी। ये आपकी तमिलनाडु में, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा, पूर्वी मध्य प्रदेश, ठीक है, झारखंड और पूर्वोत्तर भारत में भी पाई जाती है। साथ में सर्वाधिक क्षेत्रफल इसका जो है वो तमिलनाडु में पाया जाता है।
लाल मिट्टी की यदि बात करें तो लाल मिट्टी प्रायद्वीपीय भारत से भारत से जो है कम वर्षा वाले क्षेत्रों में पाई जाती है। तो लाल मिट्टी क्या होती है, ये प्रायद्वीपीय भारत के जो है कम वर्षा वाले क्षेत्रों में, जहाँ पे वर्षा कम होती है ऐसे क्षेत्रों में ये लाल मिट्टी पाई जाती है। अब बात करते हैं काली मिट्टी को लेकर के, तो दिया हुआ है कपासी मृदा या रेंगुर, ठीक है, रेंगुट इसको बोलते हैं, ध्यान दीजिएगा। तो काली मिट्टी को रेंगुट मिट्टी भी बोलते हैं या फिर कपासी मिट्टी भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो कपासी मृदा बोलिए या फिर रेंगुर मिट्टी बोलिए या लावा मृदा भी बोल लीजिए, के नाम से भी जानी जाती है, ठीक है। ये तीनों नाम याद कर लीजिएगा, पूछ सकता है एग्जाम में। तो अब इसका क्षेत्रफल देख लीजिएगा, ये उत्तरी कर्नाटक, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और गुजरात में पाया जाता है, ठीक है। और उत्तर प्रदेश में ये झांसी तथा ललितपुर में भी पाई जाती है, तथा वहां इसे किस नाम से जाना जाता है उत्तर प्रदेश में, झांसी तथा ललितपुर में देख लीजिएगा, करेल मृदा के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? करेल मृदा के नाम से, ठीक है। उम्मीद करता हूं समझ गए होंगे। आगे चलिए, देखिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे इसे चेरनोजम कहा जाता है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे काली मिट्टी को क्या बोला जाता है? चेरनोजम बोला जाता है। तो काला सागर के उत्तर में यूक्रेन तथा यूएस में ग्रेट लेक्स के पश्चिम में भी ये पाई जाती है। देख लीजिएगा कहाँ कहाँ पे, तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे इसका क्या नाम है काली मिट्टी का? चेरनोजम। तथा ये जो है काला सागर के उत्तर में यूक्रेन तथा यूएस में ग्रेट लेक्स के पश्चिम में पाई जाती है, ठीक है। अगला क्या दिया हुआ है, काली मृदा जो है वो लावा चट्टानों के टूटने से बनी हुई है, ठीक है। तो काली मृदा यानी लाल मिट्टी कैसे बनी हुई है, तो ये लावा चट्टानों के टूटने से ये मिट्टी बनी है, ठीक है। तो दक्कन पठार तथा मालवा पठार की प्रमुख मिट्टी है ये काली मिट्टी। तो जो आपकी, जो आप बोलते हैं ना दक्कन पठार जो है और जो आपका मालदेव पठार है, ठीक है, मालवा पठार है, ये उसकी प्रमुख मिट्टी है। उसके बाद दिया हुआ है सबसे अधिक ये कहाँ पे पाई जाती है, याद रख लीजिएगा काली मिट्टी सबसे अधिक महाराष्ट्र में पाई जाती है, ठीक है, ओवरऑल इंडिया। उसके बाद क्या है, इस मृदा में जल धारण करने की क्षमता अधिक होती है, मतलब ये जो है अधिक जल क्या कर सकती है, धारण कर सकती है, ठीक है, जिसके कारण ये शुष्क कृषि, शुष्क मतलब समझते हैं जहां पे कम पानी लगे, ठीक है, तो शुष्क कृषि, ठीक है, जहां पे जल का बचाव किया जाए, तो जल यानी जल बच वाली सिंचाई पर आधारित है ये, ठीक है, तो उसके लिए ये उपयुक्त है। चलिए तो नीचे आ जाइए, अगला क्या दिया हुआ है, लेटराइट मृदा आप देख लीजिए। तो जो आपकी लेटराइट मृदा होती है, ठीक है, इस मृदा के निर्माण हेतु दो प्रमुख परिस्थितियां हैं। कैसे होता है, या तो 200 सीमी जो है सीमी की अधिक या उससे अधिक वर्षा हो, ठीक है, 200 सेंटीमीटर से अधिक अगर वर्षा होगी तभी इसका निर्माण होगा, या फिर अधिक गर्मी होगी तब लेटराइट मृदा की जो है यानी मृदा मतलब मिट्टी की जो है निर्माण होगी, ठीक है। दो परिस्थितियों में होता है, सबसे पहला यानी अधिक वर्षा हो, सबसे अधिक वर्षा हो जब, या फिर अधिक गर्मी हो, ठीक है। अब क्या दिया गया है, उपरोक्त परिस्थितियां भारत में तीन जगह पाई जाती हैं, ठीक है, कहाँ कहाँ पे, पश्चिमी तट पे, ओडिशा तट पे, शिलांग पठार पे और असम की मिकिरेंगमा पहाड़ियों में, ठीक है। कहाँ कहाँ पे? तो उपरोक्त तो ये जो ऊपर दो परिस्थितियां मैंने बताया, तो ये परिस्थितियां यहाँ पे अधिकतर पाई जाती है, तो यानी यहाँ पे जो है ये मिट्टी अधिक पाई जाती होगी, ठीक है। तो क्या दिया हुआ है? सर्वाधिक क्षेत्रफल केरल में, उसके बाद महाराष्ट्र में। तो पूरे भारत में इस मिट्टी का जो है सबसे सर्वाधिक क्षेत्रफल कहाँ पे है? केरल में है, उसके बाद दूसरे नंबर पे महाराष्ट्र में है, ठीक है। तो तमिलनाडु के शिवराय पहाड़ी में भी कुछ मात्रा पाई जाती है, ठीक है। उसके बाद दिया हुआ है ईंटें बनाने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है, तो ये मिट्टी जो है ईंट बनाने के लिए सबसे ज्यादा जो है उपयुक्त मिट्टी है। और इसमें क्या है ना कि ह्यूमस, नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा पोटास की कमी पाई जाती है, ठीक है। तो इसमें ह्यूमस की भी कमी होती है, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की भी कमी होती है, ठीक है। और आयरन तथा एल्युमिनियम के ऑक्साइड की प्रचुर मात्रा पाई जाती है, ठीक है। तो इसमें आयरन और एल्युमिनियम ऑक्साइड की प्रचुर मात्रा पाई जाती है तथा आयरन ऑक्साइड के कारण ही इसका रंग क्या होता है? लाल होता है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो लेटेराइट मिट्टी का जो है रंग कैसा होता है? लाल होता है। अब देखिए क्या दिया हुआ है, अधिक वर्षा के कारण तथा क्रम से भीगने और सूखने के इस मृदा में सिलिका पदार्थ का, पदार्थ का क्या होता है? निचलन हो गया है, अतः यह एक क्या है? निर्क्षालित मृदा है, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। चलिए अब देखिए क्या है, खाद्यान्न के लिए अनुपयुक्त मृदा है, चाय, कॉफी, मसाले, काजू, सिनकोना आदि उगाए जाते हैं इस पे, ठीक है। तो ये खाद्यान्न के लिए अनु अनुपयुक्त मृदा है, ठीक है। तो इसमें स्पेशली क्या क्या उगाए जाते हैं? चाय, कॉफी, मसाले, ठीक है, काजू और सिनकोना आदि जो है उगाए जाते हैं इस मिट्टी पे। उसके बाद आपका मरुस्थलीय मृदा है, ठीक है। मरुस्थलीय जो आपकी मरुस्थलीय मृदा है इसे देख लीजिएगा, ये खास के राजस्थान, गुजरात, हरियाणा वगैरह पे पाई जाती है। तो विस्तार जो है भारत के पश्चिमी भाग वाले शुष्क क्षेत्र में है इसका। दक्षिणी पंजाब में, दक्षिणी हरियाणा, राजस्थान, गुजरात के जो कच्छ क्षेत्र है वहां पे ये मिट्टी पाई जाती है, मरुस्थलीय मृदा, ठीक है। अब देखिए क्या है, खाद्यान्न उगाना संभव नहीं है इस पे, अतः इस पे ज्वार, बाजरा, मोटे अनाज और सरसों की खेती होती है, ठीक है, जो मरुस्थलीय मृदा पाई जाती है। अब देखिएगा नीचे आ जाइए, अब पर्वतीय मृदा है, ठीक है, जो पर्वतों, जो पर्वतों वाली जो मृदा होती है, ठीक है, मिट्टी होती है। अब ये पर्वतीय मृदा क्या है देख लीजिएगा, तो हिमालय के साथ साथ ये पाई जाती है, ठीक है। और जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम तथा अरुणाचल प्रदेश में भी पाई जाती है। तो ह्यूमस की इसमें अधिकता होती है, मतलब ह्यूमस इसमें अधिक पाया जाता है, जिस कारण से क्या होता है, अम्लीय अणु जो गुण है ना आ जाते हैं इसमें। अतः पर्वतीय ढालों पर सेब, नाशपाती तथा चाय की खेती होती, खेती होती है, ठीक है। अब देखिए क्या दिया हुआ है, पूर्ण विकसित मृदा नहीं है ये, ये जो मिट्टी है ये पूर्ण रूप से विकसित मिट्टी नहीं है, नोट कर लीजिएगा। नीचे आ जाइए, पीट एवं दलदली मिट्टी देख लीजिए। तो पीट एवं दलदली मिट्टी के बारे में क्या दिया हुआ है, पीट मृदा केरल एवं तमिलनाडु के तटों पर जल जमाव के कारण पाई जाती है, ठीक है।
उसके बाद है पिट मृदा का विकास जो है गीली भूमि पर वनस्पतियों के सड़ने से हुआ है, अतः इसमें ह्यूमस की मात्रा अधिक पाई जाती है, नोट कर लीजिएगा। ठीक है, आगे दिया हुआ है दलदली मिट्टी में सबसे अधिक ह्यूम, ह्यूमस पाया जाता है, सुंदरबन वाले क्षेत्र में ये मिट्टी पाई जाती है। ठीक है, उसके बाद जो दलदली मिट्टी होती है वह ज्वार वाले क्षेत्र में अधिक पाई जाती है, ये भी नोट कर लीजिएगा। उसके बाद जो लास्ट मिट्टी है आपका वो लवणीय तथा क्षारीय मृदा है। ठीक है, क्या दिया हुआ है, अधिक सिंचाई वाले क्षेत्र में पाई जाती है ये, जहाँ पे सिंचाई अधिक होता है। तो अधिकांश हरित क्रांति वाला क्षेत्र जैसे पंजाब, हरियाणा, पश्चिम पश्चिम ठीक है, उत्तर प्रदेश तथा उत्तरी राजस्थान, तथा इस मृदा को रे और कल्लर नाम से भी जाना जाता है, याद कर लीजिएगा। और लवण प्रतिरोधी फसलें इस पे उगाई जाती हैं, जैसे बरसीन हो गया, धान हो गया और गन्ना हो गया। तो फाइनली हमारे देश में आठ प्रकार की मिट्टियाँ पाई जाती हैं, सभी मैंने आपको यहाँ पे डिटेल में बता दिया है। जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट था जहाँ से क्वेश्चन बन सकता था वो मैंने आपको बता दिया है। अब इससे संबंधित कल मैं आपको कम से कम पंद्रह से बीस क्वेश्चन करा दूंगा जहां से एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं। ठीक है, तो एक बार हम लोग डिटेल स्टडी करेंगे, फिर क्वेश्चन देखेंगे, फिर एक क्लास का ए, मतलब एक एक चैप्टर का जो है डिटेल स्टडी, फिर उसका क्वेश्चन, ऐसे करते चलेंगे तो जो हमारी तैयारी है वो और बेहतर हो जाएगी। और मैं इसका पीडीएफ जो है टेलीग्राम पे दे दूंगा, आप जाके ले लीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, टेलीग्राम चैनल का, वहाँ से आप जाके पीडीएफ ले लीजिएगा और इसका नोट बना लीजिएगा। बाकी वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।